लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलना। बाथरूम जाना नहीं भूलते ना, ये भी मत भूलना।
Welcome class. Today we will study lesson number 9 Market Around Us. What is market? Hmm? Where we are going to purchasing things when we need, we are going to market. Morning में जब हम उठते हैं तो हमको vegetable, toothpaste, medicines, clothes, stationery, electronic items ऐसी बहुत सारी चीज़ों की ज़िंदगी में ज़रूरत होती है। तो इन सबको हम कहाँ से परचेस करते हैं? मार्केट से परचेस करते हैं। तो मार्केट का मीनिंग क्या हो जाएगा? A place where people go to buy and sell things. Let's we understand advantage of market. तो first is link between the producer and the consumer. Who is producer? जो प्रोडक्ट को, थिंग्स को, जो सर्विसेज को बनाता है। अब जैसे प्रोडक्ट प्रोडक्ट क्या हो गया, जैसे वेजिटेबल, वेजिटेबल कौन देता है हमको? फार्मर्स देते हैं, और वो हम तक कौन पहचा पहुंचाता है? वेंडर्स पहुंचाते हैं, है ना। तो इस तरीके से तो प्रोड्यूसर हो गया फार्मर और हॉकर्स, वेंडर्स। एंड कंज्यूमर कौन हो गया? जो हम लोग खरीदने जाते हैं, हमको वेजिटेबल्स की ज़रूरत होती है तो हम खरीदते हैं, तो हम कंज्यूमर हो गए। तो जो सेल करता है वो प्रोड्यूसर, और जो बाय करता है वो कंज्यूमर। ओके, तो मार्केट का जो एडवांटेज है कि वो प्रोड्यूसर और कंज्यूमर को पास में लाता है, है ना। नेक्स्ट है हमारा इट जनरेट्स एम्प्लॉयमेंट। आपने देखा होगा मार्केट में आप जब जाते हैं तो आपको बहुत सारे वर्क आपको दिखाई देते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के काम वहाँ पर होते रहते हैं, है ना। जैसे कोई प्रोडक्ट सेल कर रहा है, कोई वहाँ पर साफ सफाई का काम कर रहा है। और यदि शॉप्स परमानेंट प्लेस पे है तो उस शॉप्स का रेंट रेंट होल्डर को मिलता है। इलेक्ट्रॉनिक्स खर्च होती है तो वहाँ पर भी एम्प्लॉयमेंट आता है। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वर्क्स उनको मिलते हैं, तो उनका अर्निंग का सोर्स बढ़ बढ़ जाता है यहाँ पर, है ना। तो नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट होगा कि एडवांटेज क्या होते हैं, तो यहाँ पर अवेलेबल वैरायटी ऑफ गुड्स। जब हम कोई भी चीज़ खरीदने जाते हैं, जैसे अभी हमारे घर के सामने कोई वेंडर्स आता है, वेजिटेबल वेंडर, तो हमारे हमें जो वैरायटी ऑफ वेजिटेबल्स वो नहीं मिल पाती है। लेकिन यदि हम मार्केट से जाते हैं, वेजिटेबल्स ख़रीदने जाते हैं, तो हमको वैरायटी ऑफ वेजिटेबल्स मिल जाएगी। समटाइम्स हमारे घर के सामने वेंडर्स आते हैं जो क्लोथ बेचते हैं, है ना? तो उसमें क्या होता है कि हमको उसी तरह के कपड़े हमको मिलते हैं जो वो लेकर आते हैं। लेकिन यदि हम मार्केट में जाते, शॉप्स में जाते तो हमको एक शॉप में देख सकते हैं, उसमें पसंद नहीं आया, हम दूसरी शॉप में जाकर देख सकते हैं। तो इस तरीके से हमको वैरायटी मिलती है। कोई भी आइटम जो हमको ख़रीदना होता है उसमें हमको वैरायटी मिलती है। ओके, नेक्स्ट है consumer choice is very important. यदि आप मार्केट में जाते हैं तो आप देखिएगा एक ही तरह की चीज़ें बहुत फेमस होती है, है ना? एक ही तरह के जैसे आ, कुछ जैकेट्स चलने लगती है तो मार्केट में उसी तरह की जैकेट्स का ट्रेंड आ जाता है। हर शॉप्स में आपको उस तरह की बहुत सारी जैकेट्स मिल जाएंगी, उस तरह के चीज़ों का जो वैरायटी है वो भी मिल जाएगी और आपको प्राइस भी बहुत उसमें वेरियस मिल सकता है। प्राइस भी बहुत कम प्राइस में भी आपको मिलते हैं सामान और हाई प्राइस में भी मिलते हैं, तो क्वालिटी का फ़र्क होता है उसमें, है ना? तो यहाँ पर कंज्यूमर के चॉइस पर डिपेंड होता है मार्केट, है ना? तो क्या होता है कि समटाइम्स यदि जिनका बजट थोड़ा कम है तो उनके हिसाब से भी उस तरह की चीज़ें अवेलेबल होती है मार्केट में, और जिनका बजट थोड़ा हाई है तो उनके लिए भी चीज़ें अवेलेबल होती है मार्केट में। ओके, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है easily compare quality and price. यदि हम मार्केट में नहीं जाएंगे तो हम किसी भी चीज़ का प्राइस को कंपेयर नहीं कर पाते हैं, है ना? जैसे हमें कोई चीज़ ख़रीदनी है, किसी शॉप से हमको टीवी ख़रीदनी है और टीवी का साइज़ और वो सब चीज़ जो भी हमको रिक्वायरमेंट होता है वो हमने डिसाइड कर लिया कि हमको इस तरह का टीवी ख़रीदना है, तो हम शॉप्स में जाएंगे, वहाँ पर देखेंगे कि उसका प्राइस क्या है, उसकी क्वालिटी क्या है, कंपनी कित कितने प्रकार की कंपनी मार्केट में अवेलेबल है, कौन सी कंपनी से हम फैमिलियर है, हम ट्रस्टेड है, ये सारी चीज़ें हम देखते हैं और उसके बाद डिसाइड करते हैं क्या हमको इस शॉप से ख़रीदना है और नहीं। यदि हमको सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता तो हम दूसरी शॉप में जाते हैं, वहाँ पर भी प्राइस टैली करते हैं और इस तरह से हम दोनों में कंपेयर करते हैं। तो इस तरीके से हमको क्या होता है कि हम इजीली मार्केट में जाकर गुड्स का, थिंग्स का जो है प्राइस और उसकी जो क्वालिटी है उसको कंपेयर कर सकते हैं। तो ये कंज्यूमर के लिए बहुत इजी हो जाता है मार्केट में जाकर किसी भी चीज़ को परचेस करना। Okay, consumer satisfaction is must. तो मार्केट में क्या होता है कि कंज्यूमर का सेटिस्फेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जो भी हमारे जो सेल्समैन होते हैं वो इस बात का पूरा ध्यान रखते हैं कि यदि कंज्यूमर हमारे शॉप में आता है तो वो सामान परचेस करके ही जाए। तो वो पूरा ध्यान रखते हैं कि कंज्यूमर को डिफरेंट डिफरेंट टाइप की चीज़ें दिखाएं, उनको उनकी पसंद के अनुसार जो भी वो प्रोडक्ट खरीदने आए हैं तो उनकी पसंद के अनुसार वो दिखा पाए और कंज्यूमर उनकी शॉप से खाली हाथ ना जा पाए। तो कंज्यूमर का सेटिस्फेक्शन बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो गया है आजकल भी और पहले भी ऐसा होता था। तो okay, you had understand I think advantage of market. Okay, let's we understand kinds of market. Firstly, we will complete the retail market and wholesale market. Okay guys, so firstly what is retail market? Retail market, if we will talk about the meaning, the market where goods are sold directly to the public, है ना। यानी हम लोग जब शॉप्स में जाते, स्टोर्स में जाते, तो हमको डायरेक्टली हम माल जो है, जो भी हमको रिक्वायरमेंट होती है वो हम परचेस कर सकते हैं शॉप से। तो वो क्या होता है, रिटेल मार्केट। हमें चाहे एक क्वांटिटी में चाहिए, दो क्वांटिटी में चाहिए, तो हम वहाँ से परचेस कर सकते हैं। ओके गाइस, तो now we will understand feature of retail market. तो first is business to consumer model, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो बिजनेस है वो किस के लिए किया जाता है, कंज्यूमर को माल बेचता है। Okay guys, and second, our second feature is goods are sold in small quantities. यहाँ पर जो सामान है रिटेल मार्केट में, जो भी सामान बेचा जाता है वो कम मात्रा में बेचा जाता है, है ना। खूब बल्क में सामान इन लोग खरीदते भी नहीं हैं और बेचते भी नहीं हैं। यदि हमको किसी माल का जैसे बहुत बड़े हंड्रेड पीसेस चाहिए किसी ड्रेस मटेरियल का, तो हमको वो रिटेल मार्केट में नहीं मिलेगा, है ना। तो यहाँ पर सामान क्या होता है, स्मॉल क्वांटिटीज में बेचा जाता है। The next feature is marketing by shops. तो रिटेल मार्केट में क्या होता है, जो भी सामान वो बेचते हैं वो दुकानों के माध्यम से बेचते हैं, है ना। तो वहाँ पर या तो उनकी परमानेंट शॉप्स होती है या वो टेम्परेरी शॉप्स लगा करके इस तरह से अपना सामान बेचते हैं। And next feature is retailer connected with the consumer directly, है ना। तो इसमें क्या होता है कि एक रिटेलर जो होता है उसका कनेक्शन डायरेक्ट हमारे कंज्यूमर से होता है, तो इसलिए उन्हें मालूम होता है कि उनकी चॉइस क्या है, तो वो उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर सकते हैं और वो आगे उसी तरह से माल खरीद कर लाते हैं और वो फिर हमको आगे उसी तरह से सप्लाई करते हैं या बेचते हैं। Next feature is it satisfied our everyday needs. जो भी हमें डेली लाइफ में चीज़ों का रिक्वायरमेंट होता है वो चीज़ें हमें रिटेल मार्केट में मिल जाती है। Next is deal with single और मैनी गुड्स, है ना। रिटेल मार्केट में क्या होता है, ये लोग या तो कोई एक टाइप की चीज़ें बेचते हैं या बहुत सारी चीज़ें एक साथ रखते हैं, है ना।
Our next topic is retailer is a reseller, है ना। रिटेलर क्या होता है कि होलसेल वाले से माल खरीदता है और फिर वो हमको फिर से बेचता है, यानी वो खुद प्रोडक्ट को बनाता नहीं है, वो खरीदता है और फिर बेचता है। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि retailer is a reseller. Next feature is buy goods from producer और होलसेलर। तो जो रिटेलर होता है वो जो भी प्रोडक्ट या गुड्स है वो कहाँ से परचेस करता है? होलसेलर से परचेस करता है, यानी जो बल्क में सामान बेचते हैं उनसे परचेस करता है। अदरवाइज वो डायरेक्ट प्रोड्यूसर से, जो उस तरह का माल बनाता है उनसे परचेस करता है, है ना। Next is purchase small quantities but wide variety of product. जो रिटेलर होता है वो हर तरह का सामान परचेस करता है, हर तरह का सामान वो थोड़ा थोड़ा परचेस करता है, बट स्मॉल क्वांटिटीज में तो परचेस करता है, बट वैरायटी उनके पास बहुत सारी होती है। बट होलसेलर के पास ऐसा होता है कि नहीं, वो या तो एक सामान के साथ डील करते हैं या तो दो या तीन सामान, बहुत फ्यू गुड्स के साथ वो डील करते हैं, है ना। And next and last feature is satisfy customer for more purchase. अभी जो रिटेलर होता है वो हमारे नेबरहुड का ही होता है। हम रिटेल मार्केट में जो नेबरहुड के लोग होते हैं, पब्लिक होती है, वही जाएगी ना, बाहर से तो कोई आता नहीं है। तो उनकी ये ड्यूटी रहती है, शॉपकीपर्स की जो ड्यूटी रहती है कि वो अपने कंज्यूमर को सेटिस्फाइड करें ताकि वो बार-बार उनके पास ही आए सामान लेने। आपने देखा होगा हम लोग भी, हमको कपड़े लेना है तो हमारे नेबरहुड में जो शॉप्स है वहाँ से लेंगे, और जहाँ से हमने ख़रीदा एक बार तो हमें यदि वहाँ से सेटिस्फेक्शन मिलता है तो हम वहीं से बार-बार परचेस करते हैं। तो it is also very important feature कि satisfy customer for more purchase. Okay guys, हाँ, let's we understand the wholesale market. If you will talk about the meaning, the markets where goods sold in larger quantities for selling again to make profit. इसमें क्या होता है कि जो होलसेलर होता है वो बहुत सारी क्वांटिटीज़ में जो सामान होता है वो सेल करता है, है ना, और वो मार, वो जो सामान रिटेलर परचेस करता है और वो उसको फिर से रीसेल करता है प्रॉफिट कमाने के लिए। ओके, तो let's we understand the feature of wholesale market. First is goods are sold in large quantities at a time. इसमें क्या होता है, एक दो चीज़ें यदि हमको चाहिए होगी तो हमको नहीं मिलती है। यहाँ पर जो प्रोडक्ट होता है वो लार्ज क्वांटिटी में सेल किया जाता है, क्योंकि इसके बाद रिटेलर उसको सेल करता है ना स्मॉल क्वांटिटीज में। Okay, our second feature is customer of a wholesaler is a retailer.
होलसेलर का कस्टमर कौन होता है? रिटेलर होता है। और रिटेलर का कस्टमर कौन होता है? कंज्यूमर होता है। ओके, तो यहाँ पर होलसेलर का जो कस्टमर कौन हुआ? रिटेलर, जो कि बाद में फिर से सामान को प्रॉफिट के लिए बेचता है। Okay guys, next feature is deal with one और फ्यू प्रोडक्ट। यहाँ पर जो होलसेलर होता है वो बल्क में काम करता है, तो वो बहुत सारी वैरायटी नहीं रखता, वो एक दो टाइप या कुछ फ्यू प्रोडक्ट ही रखता है, है ना। Next feature is usually in a big town और सिटी ओनली अवेलेबल। तो इस तरह का जो होलसेल शॉप्स होती है वो छोटे-छोटे शहरों में नहीं मिलती है, अक्सर ये बड़े-बड़े शहरों में ही दिखाई देती है, है ना। और जो छोटे शहरों या छोटे गाँव के लोग होते हैं, जो रिटेलर्स होते हैं, वो इनके पास जाकर परचेस करते हैं सामान और फिर वो हमारे यहाँ बेचते हैं और हमको उससे रिटेलर मार्केट से हम उसे परचेस कर सकते हैं। Okay guys, इस price of the goods in wholesale markets are lower than the retail markets, है ना। तो जो भी होलसेल मार्केट गुड्स के प्राइस होते हैं वो बहुत कम होते हैं as compare to retail markets. Okay, next and last feature is जो भी गवर्नमेंट लॉज एंड टैक्सेस के जो, अ, नियम होते हैं वो सारे डिफरेंट होते हैं। रिटेल मार्केट के लिए अलग नियम होते हैं और होलसेलर के लिए अलग नियम होते हैं। ओके, तो I think you had understand the retail market and wholesale market. In next video we will understand the next part of this lesson. Okay guys, thank you and revise it.